नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के आपके अपने चैनल Eservices में। आज के सुना पे बात करेंगे Tata Neu credit card decline होने के बाद अप्रूव हुआ तो कैसे अप्रूव हुआ, क्या प्रोसेस है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो पसंद है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। फर्स्ट अनसिक्योर क्रेडिट कार्ड मतलब कि अप्लाई करने के बाद डिक्लाइन हुआ, फिर से जाके यहाँ पे अप्रूव हुआ। तो इस ट्रिक से मतलब जैसे कि कुछ लोगों का ये होता है कि भाई हमारा क्रेडिट कार्ड रिजेक्ट कर दिया, हमारे पास पहले से ही क्रेडिट कार्ड है फिर भी रिजेक्ट कर दिया, तो एक बार आप इस ट्रिक से आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं कि आपको दोबारा से यहाँ पे अप्रूवल मिल जाए। और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए फर्स्ट अनसिक्योर कार्ड अप्रूव हुआ है तो आपको भी यहाँ पे अगर अप्लाई करना है, ठीक है, तो इस ट्रिक से फर्स्ट अनसिक्योर कार्ड भी आपको यहाँ पे अप्रूवल मिलने के चांसेस है, क्योंकि टाटा नियो का जो क्रेडिट कार्ड है अप्रूवल रेट यहाँ पे बहुत ही अच्छा है। अभी रिसेंट में टाटा नियो की तरफ से यहाँ पे टाटा पे लेटर भी लॉन्च किया, जिसके ऊपर मैंने यहाँ पे डिटेल वीडियो दे दिया, अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और इससे पहले भी यहाँ पे टाटा नियो के क्रेडिट कार्ड के रिलेटेड मैंने पहले भी वीडियो दी है। अप्रूवल रेट अच्छा है, without income proof, without verification, video KYC के बेस पे दिया जा रहा है। साथ ही साथ यूपीआई के लिए बेस्ट क्रेडिट कार्ड है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कैसे यहाँ पे डिक्लाइन हुआ और डिक्लाइन होने के बाद अप्रूव कैसे हुआ, एक एक करके यहाँ पे डिटेल में जानेंगे। तो देखिए सुरेश भाई हैं जिन्होंने यहाँ पे पूरे डिटेल में बताया, इनका ये फर्स्ट अनसिक्योर कार्ड था जिन्होंने अप्लाई किया, अप्लाई करने के बाद डिक्लाइन हो गया, तो उन्होंने फिर से यहाँ पे यूज किया जो प्रोसेस, उससे यहाँ पे जाके अप्रूव हुआ। तो देखिए क्या है, सबसे पहले यहाँ पे देखिए इनको एक मेल आया, ठीक है। मेल में यहाँ पे पहले तो मैं आपको स्टेटस दिखा देता हूँ, देख लीजिए यहाँ पे डिक्लाइन का यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है, जो इनका स्टेटस है क्रेडिट कार्ड का स्टेटस वो डिक्लाइन शो हो रहा है, ठीक है। और उसके साथ साथ यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन पे भी टाटा न्यू एप्लीकेशन पे यहाँ पे शो हो गया कि मतलब कि जो आपका एप्लीकेशन है मतलब रिजेक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए सिविल, यहाँ पे मतलब सिविल के कारण low CIBIL history, incorrect details application, ये सब के कारण यहाँ पे हो सकता है, मतलब कोई परफेक्ट यहाँ पे नहीं, वो सब में यहाँ पे कुछ भी कारण यहाँ पे हो सकता है जिससे यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया गया है। फिर उसके बाद यहाँ पे इनको यहाँ पे मतलब कि क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड इन्होंने यहाँ पे मेल किया, ठीक है। मतलब भाई एक चीज़ तो आपको यहाँ पे करना चाहिए, देखिए कभी भी क्या होता है किसी न किसी यहाँ पे कारण जो इंटरनल पॉलिसी होती है वो जल्दी बताई तो नहीं जाती है, लेकिन अगर आप मेल करते हैं जैसे कि आपका क्रेडिट कार्ड रिजेक्ट हो गया, चाहे जो भी बैंक का क्रेडिट कार्ड हो रिजेक्ट हो गया, तो आप पहले मेल करिए, पूछिए कि भाई हमारा रीजन बताइए कि क्या चीज़ से मतलब रिजेक्ट हुआ है। इंटरनल पॉलिसी तो नहीं बताया जाएगा, लेकिन बाकी अदर कोई भी पॉलिसी रहेगा कि मतलब कि वेरिफिकेशन नहीं हुआ, कॉल वेरिफिकेशन नहीं हुआ, ये दिक्कत है वो दिक्कत है, तो वो ज़रूर बताते हैं। तो इन्होंने भी यहाँ पे मेल किया, मेल किया तो यहाँ पे बता रहे हैं कि मतलब कि जो मतलब कि डॉक्यूमेंट्स वगैरह है उसमें कुछ यहाँ पे दिक्कतें आई हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दिया गया information that unable to process request best, यहाँ पे मतलब कि इनको यहाँ पे मतलब दिक्कतें आई हैं उस एप्लीकेशन से, जैसे कि एड्रेस हो गया, नाम हो गया, ये सब यहाँ पे दिया गया, ठीक है।
तो इन्होंने यहाँ पे कस्टमर केयर से बात उत किया, एड्रेस प्रूफ वगैरह जो भी यहाँ पे था वो सब यहाँ पे चेन्नई यहाँ पे भेजने के लिए बोला गया, ठीक है। एड्रेस प्रूफ हो गया, ये सब यहाँ पे मतलब इनके एड्रेस में यहाँ पे दिक्कत आया था, ठीक है। तो इनसे यहाँ पे दोबारा एड्रेस मतलब एड्रेस प्रूफ मांगा गया। अब देखिए इसी चीज़ से पता पता चलेगा ना कि मतलब कि हमें हमारे यहाँ पे मतलब एप्लीकेशन में दिक्कत क्या है, तो उस दिक्कत से यहाँ पे दोबारा अप्लाई कर सकते हैं। अब इनका तो रिजेक्ट हुआ था, एक यहाँ पे लैंडमार्क के कारण यहाँ पे रिजेक्ट हुआ था, मतलब कि जो एड्रेस इन्होंने फिलअप किया था, ठीक है, वो एड्रेस और इनका यहाँ पे मतलब कि जो डॉक्यूमेंट्स में एड्रेस है उसमें यहाँ पे कुछ दिक्कतें आ रही थी, तो उसके कारण यहाँ पे रिजेक्ट हो गया, ठीक है। तो उन्होंने यहाँ पे क्या किया, फिर से यहाँ पे डिक्लेरेशन फॉर्म रहता है वो यहाँ पे आया, बैंक की तरफ से यहाँ पे मेल किया गया, तो पूरा फिलअप इन्होंने किया। यहाँ पे देख लीजिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, जिसमें यहाँ पे रेफरेंस नंबर ये सब यहाँ पे भेजना पड़ा, लैंडमार्क, मोबाइल नंबर सब कुछ यहाँ पे भेजना पड़ा। उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स भी भेजना पड़ा इनको, जो एड्रेस है उसका डॉक्यूमेंट्स भेजना पड़ा, तब जाके यहाँ पे आगे प्रोसेस हुआ। बोले कि एड्रेस में लैंडमार्क नहीं डाला था, सोचिए एड्रेस में बस लैंडमार्क नहीं डाला गया था, तो जिससे रिजेक्ट हो गया और डायरेक्टली यहाँ पे मेल ले आया कि मतलब अनेबल टू प्रोसेस रिजेक्ट हुआ इसी कारण, ठीक है। अब सोचिए अगर आप यहाँ पे मेल नहीं करते तो कैसे पता चलता, तो इसलिए कभी भी रिजेक्ट होता है तो एक बार जरूर ट्राई करें, पूछे क्यों यहाँ पे रिजेक्ट हुआ, तो उससे आपको यहाँ पे अगर कुछ ऐसा यहाँ पे इंटरनल पॉलिसी रहेगी तो वो तो नहीं प्रोसेस होगा, लेकिन अगर आपके तरफ से या बैंक की तरफ से कुछ ऐसा रहेगा जो यहाँ पे प्रोसेस हो सकता है तो वो दोबारा प्रोसेस हो जाएगा, तो ज़रूर करिए, ठीक है। मेल आईडी आपको मिल जाएगा स्क्रीन पे, आप उसको मेल करके यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर टाटा नियो का तो टाटा नियो यहाँ पे एप्लीकेशन में आपको शो हो जाएगा। तो बोले थे डिक्लाइन, डिक्लाइन हुआ, फिर उसके बाद यहाँ पे इन प्रोसेस चले गया डॉक्यूमेंट सेंड करने के बाद। अब देखिए इन्होंने यहाँ पे देखिए 26 जुलाई को एक credit card Apply किया था, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे 26 जुलाई को उन्होंने अप्लाई किया था। फिर उसके बाद इनका यहाँ पे एक महीने का प्रोसेस लगा, क्योंकि रिजेक्ट हुआ, फिर प्रोसेस किए, मेल पे बात किए, डॉक्यूमेंट्स भेजे, डॉक्यूमेंट्स भेजने के बाद यहाँ पे उसमें समय गया, तो एक महीने का पूरा ही प्रोसेस चलेगा। तो देख लीजिए 26 जुलाई को उन्होंने अप्लाई किया था और उसके बाद अब जाके यहाँ पे मतलब कि पहले तो इनको यहाँ पे डेढ़ लाख की लिमिट हो रही थी, अब जाके credit card अप्रूव हुआ उनचास हज़ार लिमिट के साथ। मैं आपको एक एक करके दिखा देता हूँ, देख लीजिए यहाँ पे उनचास हज़ार की लिमिट हो रही है, Tata Neu plus credit card है, ठीक है। उनचास हज़ार की लिमिट हुई है। छब्बीस जुलाई को वहाँ पे देखिए वेरिफिकेशन हुआ, फिर छब्बीस अगस्त को डायरेक्टली इनका कार्ड डिजिटल कार्ड इशू हुआ। देख लीजिए छब्बीस जुलाई 2023 को ऑफर अप्रूव हुआ, वेरिफिकेशन इन प्रोसेस गया छब्बीस जुलाई को, सैटरडे 26 अगस्त, मतलब टोटली एक महीने बाद इनका credit card अप्रूव हुआ। टोटली एक महीना यहाँ पे लगा, देख लीजिए आपके सामने है। और लिमिट वगैरह तो मैं यहाँ पे दिखा दिया। उसके साथ साथ यहाँ पे देखिए जो रेफरेंस नंबर है इनका कार्ड यहाँ पे जो डिक्लाइन हुआ था उसका भी यहाँ पे आ गया, देख लीजिए, ठीक है। डिक्लाइन हुआ एप्लीकेशन है because unable verify और आइडेंटिफाई कस्टमर वेरिफिकेशन प्रोसेस, ठीक है।
जो इनका कस्टमर वेरिफिकेशन वेरिफिकेशन प्रोसेस है और अनेबल टू वेरीफाई यहाँ पे करके डिक्लाइन कर दिया गया था। वेरीफाई नहीं हो पाया था, जिसको बोले कि लैंडमार्क के कारण यहाँ पे वेरीफाई नहीं हो पाया था, तो उसके कारण डिक्लाइन हो गया था। वो यहाँ पे देखिए इन्होंने यहाँ पे भेजा है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे अप्रूव हुआ तो इनको यहाँ पे देखिए मेल वगैरह आ गया है, मैं आपको स्क्रीन पे दिखाते जा रहा हूँ, ठीक है। यूजेस का यहाँ पे मेल आया, बोल रहे कि फ़र्स्ट unsecured कार्ड मिला है उनचास हज़ार की लिमिट के साथ, मतलब कि रिजेक्ट हुआ था, रिजेक्ट हुआ, उसके बाद इन्होंने अप्लाई किया, 26 जुलाई को अप्लाई किया था, 26 अगस्त को जाके अप्रूव हुआ, पहले रिजेक्ट हुआ अब अप्रूव हुआ, ठीक है। तो ये प्रोसेस है, आपको यहाँ पे देखिए क्या करना है, आपको कभी भी कोई भी क्रेडिट कार्ड रिजेक्ट होता है तो जरूर एक बार बैंक से कांटेक्ट करके पूछना चाहिए कि मतलब रीजन क्या है, उससे हमें यहाँ पे पता चलेगा ना, तो हम दोबारा आगे प्रोसेस कर सकते हैं। अब देखिए वो एड्रेस यहाँ पे जो इन्होंने भेजा है, बैंक स्टेटमेंट भी भेज दिया इन्होंने, जो बैंक में स्टेट बैंक स्टेटमेंट में यहाँ पे दिख रहा था एड्रेस वो भी यहाँ पे भेज दिया, ठीक है, वो भी भेजे। प्लस यहाँ पे देखिए जो डिक्लेरेशन फॉर्म है वो भी यहाँ पे इन्होंने भेजा, तब जाके यहाँ पे जाके अप्रूव हुआ। तो पूरा यहाँ पे देखिए बता दिए। इसके पहले इनके पास यहाँ पे देखिए फर्स्ट unsecured कार्ड मिला भी कैसे, मैं आपको बता देता हूँ। इनके पास यहाँ पे आईडीएफसी का फ्लिपकार्ट पे लेटर है जो कि यहाँ पे अस्सी हज़ार लिमिट के साथ था। क्रेडिट कार्ड लोन भी है इनके पास, यहाँ पे क्रेडिट एप्लीकेशन से लोन भी मिला है। और उसके साथ साथ यहाँ पे देखिए ICICI FD credit card था जो कि दस हज़ार लिमिट वाला छः छः महीने पहले क्लोज करा दिए थे, ठीक है, और छः महीना यूज किए थे, मतलब छः महीना यूज करने के बाद इन्होंने छः महीने पहले यहाँ पे क्लोज करा दिया था। तो देखिए क्या रहता है कि क्रेडिट कार्ड अगर रहेगा, वैसे भी यहाँ पे बहुत बार मैं बताया हूँ, ये एस बी आई हो गया और एच डी एफ सी हो गया, ये सब अगर आपके पास यहाँ पे क्रेडिट कार्ड पहले से ही रहेगा तो आपको मिलने के चांसेस पूरे ही रहते हैं, हंड्रेड परसेंट मिलने के चांसेस रहते हैं। अगर आप यहाँ पे यूज़ किए होंगे छः सात महीना अच्छे से यूज़ किए होंगे तो आपको मिलने के चांसेस पूरे ही रहते हैं। तो देखिए प्रोसेस से आप यहाँ पे आसानी से अपने क्रेडिट कार्ड को, रिजेक्ट क्रेडिट कार्ड को मतलब कि दोबारा से यहाँ पे प्रोसेस करवा सकते हैं अगर इंटरनल पॉलिसीज के कारण रिजेक्ट नहीं हुआ है तो। और साथ ही साथ यहाँ पे देखिए आप फर्स्ट unsecured कार्ड भी अप्लाई कर सकते हैं एच डी एफ सी और साथ ही साथ एस बी आई का, अगर आपके पास पहले से यहाँ पे कार्ड है छः सात महीना पुराना और उसके साथ साथ यहाँ पे आपका सिविल वगैरह सब कुछ सही है तो। तो पूरा ही प्रोसेस मैंने बताया। H D F C credit card से रिलेटेड आपको वीडियो मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हैं। एच डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड अप्लाई करना है तो लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, अप्लाई कर सकते हैं। कुछ भी डाउट्स आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ हमें यहाँ पे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं जिसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। मिलते हैं शुभ कुछ नया अपडेट लेके, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।